हेलो दोस्तों, यदि आप प्रवर्तक स्पोकन इंग्लिश का फुल कोर्स यूट्यूब चैनल पर देखना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे चैनल के नाम पर क्लिक करें, जिससे आप चैनल पर पहुंच जाएंगे। जहां प्लेलिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आपको कोर्सेज की लिस्ट मिल जाएगी, जिस पर क्लिक करके आपको कोर्स के सारे वीडियो क्रम से मिल जाएंगे। इन्हें क्रम से देखें ताकि आपको हर चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। और आप नए हैं तो यहाँ क्लिक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को क्लिक कर ले, ताकि आने वाले नए वीडियो नोटिफिकेशन के साथ आपको मिलते रहें और आप इंग्लिश सीखते रहें। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास आपके अपने नीलेश के साथ। पिछले वीडियो में हमने इंग्लिश के अक्षरों का उच्चारण देखा था कि इनका उच्चारण क्या होता है। वहाँ पर हमने एक एक सिंगल सिंगल छब्बीस अक्षर जो होते हैं उनका उच्चारण देखा था। अब यहाँ पर हम इंग्लिश के दो अक्षरों का उच्चारण देखेंगे। ये इंग्लिश पढ़ने के लिए और लिखने के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये बिल्कुल बेसिक लेवल है, जीरो से लेवल है। जिनको इंग्लिश पढ़ना नहीं आती है उनके लिए ये अति आवश्यक है, इसलिए वह ज़रूर देखें। जिन्हें इंग्लिश पढ़ना नहीं आती है, जिन्हें ठीक ठाक आती है, वो प्रैक्टिस के तौर पर देख सकते हैं। इंग्लिश के दो अक्षरों का उच्चारण हम इस वीडियो में देखेंगे। पहले हम देखेंगे कि इंग्लिश में स्वर कौन से हैं। तो इंग्लिश में पांच स्वर हैं, ए, ई, आई, ओ, यू. जैसे हिंदी में स्वर और व्यंजन होते हैं, वैसे इंग्लिश में भी ये पांच स्वर हैं। और हिंदी के स्वरों की भांति इंग्लिश में भी ये स्वर शब्दों के उच्चारण में अहम भूमिका निभाते हैं। किसी भी शब्द को लिखने या उच्चारण करने में स्वर का ही उच्चारण होता है। तो हम इन स्वरों का उच्चारण देखेंगे व्यंजनों के साथ में और अलग अलग स्वरों के जोड़ के रूप में। तो इंग्लिश में जो स्वर है पहले हम उनका उच्चारण देखेंगे। तो जो ए है उसका उच्चारण अ, आ, ए और औ होता है। मतलब कुछ शब्दों में अ होता है, कुछ शब्दों में आ, कुछ शब्दों में ए और कुछ शब्दों में औ होता है। क्लियर? और ए का उच्चारण सामान्यतः अ, ए और औ होता है इंग्लिश के सेंटेंस में। अब है स्वर ई। ई का उच्चारण ए होता है। ई का उच्चारण ए होता है। आई का उच्चारण होता है ई। आई का उच्चारण होगा ई।
ओ का उच्चारण होगा ओ, उ और अ। यू का उच्चारण होगा अ, उ और यू. यू ई का उच्चारण होगा उ और यू. तो यहाँ पर हम सिंगल स्वर और स्वरों का जोड़ा, उसका उच्चारण देखेंगे, क्योंकि जोड़ों का भी एक ही उच्चारण होता है। इसके हम एग्जाम्पल्स भी देखेंगे। ए आई ए आई का उच्चारण होता है ए ए यू ए यू का उच्चारण होता है औ, डबल ई का उच्चारण होता है ई, डबल ओ का उच्चारण होता है उ, अ और ओ। ओ यू का उच्चारण होता है आउ, ओ। ई ए का उच्चारण होता है ई और ए। वाई का उच्चारण होता है ई, ए वाई का उच्चारण होता है ए, ओ वाई का उच्चारण होता है आई। तो ये हमने देखे स्वर और स्वरों के जोड़े के उच्चारण। स्वर या स्वर का जोड़ा, व्यंजन मतलब स्वर को छोड़कर जो बच्चे वाले शब्द हैं वो व्यंजन कहलाते हैं। तो स्वर और व्यंजन आपस में मिलकर एक शब्द बनाते हैं और एक पूरा शब्द का उच्चारण बनता है। जो शब्द होता है वो हमारा स्वर और व्यंजन का एक रूप होता है, एक समूह होता है। क्लियर? कि जैसे आपने सुना होगा कि जो शब्द है वो अक्षरों से मिलकर बनता है। क्लियर? मगर यहाँ पर हम कहेंगे कि जो शब्द है वो व्यंजन और स्वर से मिलके बनता है। जैसे हिंदी में जो मात्राएँ होती है वो स्वर होती है, जो अन्य शब्दों के साथ मिलके शब्द बनाती है। वैसे इंग्लिश में ये स्वर होते हैं और स्वर व्यंजन के साथ या अन्य इंग्लिश के शब्दों के साथ मिलके अक्षर या शब्द बनाते हैं। तो स्वरों का उच्चारण काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे आपने देखा कि एक ही स्वर का उच्चारण अलग-अलग होता है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने कि एक ही स्वर का उच्चारण अलग-अलग होता है और ये चीज़ आप जानते भी हैं कि किसी शब्द में ए का उच्चारण कुछ होता है और किसी अन्य शब्द में ए का उच्चारण और कुछ होता है। वैसे ही ओ का उच्चारण किसी में और और किसी अन्य में और होता है।
तो कहाँ पर उच्चारण क्या होगा, इसके भी नियम हैं, जिसे आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, कि कहाँ पर कौन से शब्द का उच्चारण क्या होगा, इसे आपको बिल्कुल भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है और याद करने, करना भी नहीं है। बस एक बेसिक आइडिया ये आपके लिए है कि ये स्वर है, इनका उच्चारण ये होता है। बस जो मेन चीज़ है रीडिंग के लिए, पढ़ने के लिए, वो है प्रैक्टिस। हम जितना इंग्लिश को पढ़ेंगे, जितनी हम इंग्लिश पढ़ने की प्रैक्टिस करेंगे, उतना हम इंग्लिश पढ़ना सीखेंगे। इसके लिए आपको कोई भी नियम याद करने की ज़रूरत नहीं है। बस बेसिक जो उच्चारण होते हैं शब्दों के, अक्षरों के, वो आपको याद रखना है। क्लियर? जो मेन पॉइंट अभी तक मेरे समझाने का मतलब ये है कि आपको इंग्लिश पढ़ना सीखने के लिए किसी भी नियम की याद रखने की ज़रूरत नहीं है, केवल प्रैक्टिस ही है जिससे आप पढ़ना सीख सकते हैं। आपको केवल इंग्लिश के अक्षरों के उच्चारण याद रखना है और जो स्वरों के उच्चारण है वो एक बेसिक याद रखना है। क्लियर? बाकी मैं प्रैक्टिस करवा दूंगा। तो यहाँ पर हम दो अक्षरों को पढ़ने की प्रैक्टिस करेंगे और अक्षरों का बेसिक उच्चारण हम पिछले वीडियो में सीख ही चुके हैं। तो आइए हम स्वर और व्यंजन जो मिलकर उच्चारण होता है उसे पढ़ लें। जैसे यहाँ पर है एम, एन का उच्चारण होता है म और यहाँ पर ए का उच्चारण होगा ए, तो बन गया मे। वी का उच्चारण व, ए का उच्चारण ए, तो बन गया वे। क्लियर? इस प्रकार से शब्दों को हम पढ़ते हैं। जैसे अभी यहाँ पर हमने दो शब्द, तो शब्दों को मिलाकर हम पूरा शब्द भी पढ़ सकते हैं। तो स्टार्टिंग हम दो से करते हैं, फिर तीन, फिर चार, फिर पाँच और फिर बड़े शब्दों को हम पढ़ना सीखेंगे और प्रैक्टिस करेंगे। तो स्टार्टिंग हमने पहले एक शब्द का उच्चारण देखा, अब हम दो का देखेंगे, फिर तीन, फिर चार और फिर बड़े शब्दों का। तो जैसे सी का उच्चारण होता है क, तो ए का उच्चारण हो गया ए, तो क्योंकि स्वर का उच्चारण व्यंजन के साथ मिल जाता है और पूरा एक उच्चारण निकलता है। या फिर ये कहें कि जो स्वर होता है वो मात्रा की तरह होता है, जो कि जो हमारा व्यंजन है इंग्लिश में उसके साथ वो मिलके स अक्षर या शब्द बन जाते हैं। तो सी का उच्चारण क, ए का उच्चारण ए, तो बन गया के।
यहाँ ए एल का उच्चारण होगा ऑल। ए का उच्चारण यहाँ पर हो रहा है अ और एल का उच्चारण ल, तो बन गया ऑल। सी ए, सी का उच्चारण क, ए का उच्चारण अ, तो बन गया क। एफ का उच्चारण फ, ए का उच्चारण अ, तो बन गया फ। क्लियर? आपको ध्यान से जो स्वरों के उच्चारण है और वो व्यंजन से किस प्रकार मिलकर एक उच्चारण बनाते हैं, बस वो आपको देखना है और समझना है। पी ई, पी का उच्चारण प, ई का उच्चारण ए, बन गया पे। एल ई, एल का उच्चारण ल, ई का उच्चारण ए, बन गया ले। जी ई बन जाएगा गे। एफ आई, तो यहाँ पर एफ का उच्चारण फ, आई का उच्चारण ई, तो यदि साथ में पढ़ेंगे फ ई फी। एल का उच्चारण ल, आई का उच्चारण ई, बन गया ली। वैसे ही जी का उच्चारण ग, तो आई के साथ मिलके गी। जी का उच्चारण ग और ओ का उच्चारण ओ, तो बन गया गो। डी का उच्चारण ड और यहाँ पर ओ का उच्चारण है उ, तो बन गया डू. ओ एफ, ओ का उच्चारण ओ और एफ का उच्चारण फ, ऑफ। पी का उच्चारण प, यू का उच्चारण उ, तो बन गया पू। बी का उच्चारण ब और यहाँ पर यू का उच्चारण हो रहा है अ, तो बन गया ब। ब। यू का उच्चारण यहाँ पर भी अ और एम का उच्चारण म, तो उच्चारण हुआ अम। यू का उच्चारण यू और एन का उच्चारण न और आई का उच्चारण ई, यू नी।
पी का उच्चारण प और ए का ए आई का उच्चारण ए तो बन गया पे। सी का उच्चारण क और ए का उच्चारण अ तो बन गया क। बी का उच्चारण ब और डबल ई का उच्चारण ई तो बन गया बी। एल का उच्चारण ल, डबल ओ का उच्चारण उ तो बन गया लू। एस का उच्चारण स, ओ का उच्चारण आउ तो बन गया साउ। यहाँ एन का उच्चारण म, ये का उच्चारण ई तो बन गया मी। एल का उच्चारण ल और वाई का उच्चारण ई तो बन गया ली। एस और इस ए वाई का उच्चारण हो गया ए तो बन गया से। पी का उच्चारण प, ए वाई का उच्चारण ए तो बन गया पे। टी का उच्चारण ट और ओ वाई का उच्चारण ऑय। टी का उच्चारण ट, ओ वाई का उच्चारण ऑय, टॉय। टी का उच्चारण ट, ओ वाई का उच्चारण ऑय तो ट ऑय, टॉय। वैसे ही बी का उच्चारण ब और ओ वाई का उच्चारण ऑय तो ब ऑय, बॉय। तो इस प्रकार व्यंजन और स्वर आपस में मिलकर एक शब्द का उच्चारण बनाते हैं। अब दो अक्षरों को हम पढ़ने की प्रैक्टिस करेंगे। तो पहले मैं बोलूँगा और फिर उसे आप बोलेंगे। क्लियर? तो आपको बिल्कुल भी दिमाग नहीं लगाना है, सिंपली मैं जो बोलूँगा उसे आपको अच्छे से बोलना है। शब्द या जो भी लिखा हुआ है अक्षर, उस पर आपकी दोनों नज़रें होनी चाहिए। निगाहें अक्षर पर और कान मेरी बातों पर। तो स्टार्ट करते हैं। मैं बोलूँगा और वैसे ही तुरंत आपको रिपीट करना है। टू, Toy, boy, off, on, at, do, to, say, pay, boo, lay, few, tew, moo, bow, ox, the, key, no, row, mau, के, फी, पौ, मी, ही, हे, सी।
बी, फी, ची, फो, पो। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट्स करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को क्लिक कर लें ताकि आने वाले नए वीडियो आपको नोटिफिकेशन के साथ मिलते रहे और आप इंग्लिश सीखते रहें। Thank you.